Hello दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल IGNOU BABA में। I hope you are doing well. दोस्तों, वो स्टूडेंट्स जो मतलब अपने नंबरों से सेटिस्फाइड नहीं है, एग्ज़ाम में जो उनके मार्क्स आए हैं उनको लगता है कि उनके मार्क्स कम आए हैं, मतलब एग्ज़ाम में वो अच्छा करके आए थे फिर भी उनके कम नंबर आए हैं। ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो दुविधा में हैं कि उनके कम मार्क्स कैसे आ गए, उनके साथ गलत हुआ है, तो उनके लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि इग्नू ने जो रीचेकिंग है और आंसर स्क्रिप्ट्स को देखने का प्रोसेस है उसको स्टार्ट कर दिया है। उसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। आप देख सकते हैं ये इग्नू का ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पर स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जब आप आएंगे तो अलर्ट सेक्शन में राइट हैंड साइड आपको एक अलर्ट दिखेगा जिसमें लिखा हुआ है online application for re evaluation and copy of answer script for term end examination December 2021 students. जब आप इस लिंक को ओपन करेंगे तो आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे जहां पर जहां से एप्लीकेशन सबमिट होगा। इसमें अच्छे से लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन है किस लिए, री इवैल्यूएशन, री इवैल्यूएशन यानी रीचेकिंग, दोबारा चेकिंग के लिए, एंड और copy of answer scripts. Copy of answer scripts का मतलब है कि जो आप आंसर सीट भर कर आए हैं एग्जाम में, जो लिख कर आए हैं उसकी कॉपीज़ और या फिर उसको रीचेक करवाना है, दोनों के लिए जो एप्लीकेशन है, जो टर्म एंड एग्जाम हुआ था जून में और दिसंबर 2021 का, आपको पता होगा कि दिसंबर 2021 का जो टर्म एंड एग्ज़ाम है वो अभी भी प्रोसेस में है, अभी कंक्लूड नहीं हुआ है, ख़त्म नहीं हुआ है, अभी 11 अप्रैल को वो ख़त्म होगा। तो जिन्होंने पहले ही एग्ज़ाम दे दिया है, जिनके एग्ज़ाम हो चुके हैं, वहीं अभी इस एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जो दिसंबर 2021 का एग्ज़ाम तो दे रहे हैं लेकिन अभी उनका एग्ज़ाम आज 9 तारीख है, मान लीजिए मंडे को है, तो नहीं, वो नहीं दे सकते। आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपने ये जो एग्ज़ाम है ये पहले दिया है। मैं तो ये आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जून के एग्ज़ाम के लिए इसको एप्लीकेशन को फिल कीजिए, क्योंकि अभी दिसंबर का तो एग्ज़ाम चल ही रहा है, तो हो सके कि आपको आंसर शीट नहीं मिले, री इवैल्यूएशन में ज़्यादा टाइम लगे, रीचेकिंग में ज़्यादा टाइम लगे, तो आप जून के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए, मैं इंपॉर्टेंट कुछ जानकारी है वो आपको बता देता हूँ कि इसमें किन सब्जेक्ट्स के लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते रीचेकिंग के लिए या कॉपी देखने के लिए। तो वो है P C zero zero one, B S H F one zero one, F S T zero one, B N S one, B B N S zero four one, B N S zero four two, B L I zero double one और ये B L double one zero one two course है, B L I I zero one three है। ऐसे जो कोर्स हैं मैं बता देता हूँ ये कौन से कोर्स हैं। ये कोर्स वो हैं जिनमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं, मतलब ओ एम आर सीट मिलती है, उसको फिल करना होता है। तो जो भी ओ एम आर सीट वाले एग्ज़ाम्स हैं उनमें आपको मतलब ये सुविधा नहीं मिलेगी आंसर स्क्रिप्ट्स देखने की, आंसर कॉपी देखने की और या फिर रीचेकिंग की। तो आप अगर इन सब्जेक्ट्स का देखना चाहते हैं, इनमें कम मार्क्स आए तो आप कुछ नहीं कर सकते। इसके अलावा जो दोस्तों जो ये आपको आंसर स्क्रिप्ट देखने को मिलेगी, ये सिर्फ एग्जाम का मिलेगा, प्रोजेक्ट्स का नहीं मिलेगा। Practical lab course workshop assignment वगैरह कुछ सबमिट किया है, सेमिनार वगैरह कुछ भी, मतलब कुछ भी आपने असेसमेंट वगैरह सबमिट किया है उसके लिए नहीं मिलेगा, ठीक है। और जो इसमें और इम्पोर्टेंट जानकारी है आप देख लीजिए, क्या कहते हैं कि ये जो इसमें पेमेंट होगा वो दो तरीके से होगा, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग के थ्रू। डेबिट कार्ड में मास्टर, वीज़ा, रुपे कार्ड भी चलेगा, ठीक है, और क्रेडिट कार्ड से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। इसके लिए सिंपल एक रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होगा, यहाँ पर डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है, ग्रीन मतलब टिक का साइन लगाना है ब्लू, और I agree and proceed करके आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और आप अपने मतलब आंसर स्क्रिप्ट्स को देख सकते हैं, मतलब जो आप कॉपी फिल करके आए हैं, कॉपी भर कर आए हैं उसको देख सकते हैं, या फिर आप दोबारा रीचेकिंग के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपके मार्क्स कम आए हैं। आप यहाँ पर जर्नल इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, अच्छे से इसको पढ़ भी सकते हैं जर्नल इंस्ट्रक्शन को। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी होती है वो आप देख सकते हैं कि जो ये इसका फीस होगा री इवेल्युएशन के लिए वो कितना होगा, 750 पर कॉपी पर सब्जेक्ट 750 रुपये रीचेकिंग का फी, फीस है ये। The request for re evaluation by the student must be made within one month of declaration of his her result. यानी अब देखिए यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है कि इसके लिए डिक्लेरेशन कौन, मतलब फॉर्म को कौन फिल कर सकता है, वो जिनके रिजल्ट आ चुके हैं, वो लोग नहीं जिनका रिजल्ट ही नहीं आया। जिस सब्जेक्ट का रिजल्ट आ गया है तभी तो आप देखोगे कि आपके मार्क्स कैसे आए हैं, मतलब आपको लगता है कि आपके मार्क्स कम आए हैं, ये कब पता चलेगा, जब रिजल्ट आ जाएगा। यानी कि रिजल्ट अगर आ, आपका आ गया है जिस सब्जेक्ट का, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। पर सब्जेक्ट मतलब रिजल्ट कौन सा होना चाहिए, या तो वो जून का होना चाहिए या दिसंबर 2021, इससे पहले मतलब 2020 का कोई रिजल्ट आपका है उसके लिए नहीं पता चलेगा, सिर्फ 2021 के लिए पता चलेगा, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट जानकारी थी। उसके अलावा क्या है, और इसके अलावा आप देख सकते हैं कि इग्नू के वेबसाइट से ये मतलब फॉर्म फिल होगा। और री इवेल्युएशन के लिए भी मतलब the minimum time required for re evaluation shall be thirty day from the date of submission of application. मान लीजिए आपने आज एप्लीकेशन फिल किया है तो इसके तीस दिन बाद ही आपको मतलब इसका कुछ परिणाम दिखेगा, इसका कुछ रिजल्ट दिखेगा, ठीक है। तो ये है। इसके अलावा आंसर स्क्रिप्ट देखने का मतलब कॉपी देखने का क्या प्रोसेस है वो भी देख लेते हैं। कॉपी देखने का जो पेमेंट है वो सौ रुपये है पर कोर्स, यानी अगर आप कॉपी देखना है तो सौ रुपये देना पड़ेगा, एप्लीकेशन फॉर्म का फिल करना पड़ेगा, उसके लिए सौ रुपये देना पड़ेगा। आप देख सकते हैं जो एप्लीकेशन है फोटो कॉपी के लिए वो within a period of forty five day from the date of declaration of result. मान लीजिए आज आपका रिजल्ट आया तो इसके अगले 45 दिन के अंदर ही आपको अप्लाई करना पड़ेगा अपनी कॉपी देखने के लिए जो एप्लीकेशन है उसमें।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है, ठीक है। तो I hope कि आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट्स हैं तो मैं इस पीडीएफ को अपलोड करूँगा और अपने टेलीग्राम चैनल पे इसका लिंक प्रोवाइड करूँगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से भी आप जाकर देख सकते हैं या सिंपली इग्नू के वेबसाइट पर भी जाकर देख सकते हैं। आप अलर्ट सेक्शन में आएंगे, न्यू अलर्ट है राइट हैंड साइड आपको क्लियरली दिख रहा है, ठीक है। यहाँ से आप आकर इसको पढ़ सकते हैं इंस्ट्रक्शन को, और इसके अलावा जो और डिटेल इंटरेस्ट मतलब इसमें जो भी जानकारी दिया हुआ है वो भी देख सकते हैं, ठीक है। आप इग्नू में भी कांटेक्ट कर सकते हैं, ये सब ईमेल आईडी वगैरह फ़ोन नंबर दिया हुआ है। तो I hope कि आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे री इवेल्युएशन के लिए, रीचेकिंग के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Thank you very much.